बुदेल खंड में बढ़ते कोरोना संक्रमण के मामलों के बीच कैबिनेट मंतरी सुरेश खंणा बांदा पहुँचे जहां उन्होंने मेडिकल कॉलिज में विवस्थाओं का जायसा लिया और जरूरी दिशान निर्देश दिये इस दोरां सुरेश खंणा ने वाट ब्लॉक का निरिक्षन किया और मरीजों से बात कर विवस्थाओं का फीडबैक लिया कैबिनेट मंतरी सुरेश खंणा ने मेडिकल कॉलिज में 15 दिन के अंदर कोरोना की जाच शुरू कराने की बात कही उन्होंने कहा कि उतर प्रदेश में हर दिन 15,000 कोविड-19 के टेस्ट हो रहे हैं और जल्दी 20 से 25,000 टेस्ट किये जाएंगे जो सरकार की तरफ से सुवज़ा दी गई जो सरकार की तरफ से लगातार पूरे मनुयोग और शिदत से जो वेवस्थाइं की गई वो उन लोगों तक पहुँचे उन लोगों का इलाज प्रदा से हो कि सभी प्रकार की सुभाएं उन लोगों को बिले इस उद्देश से हम ब्रत्तिक शुरूप से देखने के लिए आज आपके दीच में आएंगे मैं बदाई देना चाहता हूँ प्रधान मंतिव जी को अपने मुख मंतिव जी को जोनों ने उत्तर प्रदेश में टेस्टिक वैसिलिटी सव से बढ़ाकर 15,000 तक कर दी है आने वाले समय में हम 20,000 और 25,000 टेस्टिक वैसिलिटी हो जाएगी प्रदेश में और उत्तर प्रदे और यह अपने आप में यह भी जो लागडाउन सकती से लागू किया गया जिस प्रकार से मौनीटरिंग की गई एक कॉंस्टेंट मौनीटरिंग का ही नफीजा है कि उत्तर प्रदेश में कोरोना के फैलाव को हम रोख सके हैं और हर प्रकार की बिटकर सुविदा बढ़ाने के लिए हम संकल प्रद हैं लगातार हमारी कोशिश यह है कि हल जगा गैस की पाइपलाइन भी हो सिलेंडर भी हो वेंटिलेटर भी हो और जितनी भी इसके लिए आवश्यकता है सभी इस्थानों पर वेंटिलेटर की वरस्था भी कर दी गई किसी प्रकार की कोई असुदा नहों पेशेंट्स को और हर तरह से ही एक पोषिश की वही जो हमारा डिस रेट है मिनवाइट, मो इसको हम मिन्माइश करें, इतना ज्यादा ज्यादा हो सके हो मौर्टल्टी रेट को हम भोगें, और उसी उद्देश से कहीं पर भी जराब येगर कोई लापरवाई जरी हम प्रेंट पर उसके शलाफ कारवाई भी जरूर की जो आज भी हम पूर्टावाल को आप लोगों के मादधम से के बार एक ही बात कहना चाहते हैं कि अभी तक सरकार ने पूरी शिदत के साथ पूरी ताकत के साथ कोरोना के फैलाव को रोका है अब हम सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करेंगे मास का प्रयोग करेंगे तो बार बार हाथ दुएंगे तो कोरोना से संक्रमित होने के चांसेस नहीं रहे हैं जो भी इन सरकारी दिर्दोशों का पालन करेंगे तो दिश्चित रूप से हम करोना का बचाव कर सकते हैं यहां बांदा में आज की तारीख में पेशेंट्स 46 हैं जिसमें 38 मेल हैं 8 फीमेल हैं मेरी चार पेशेंट्स से भी बाता हुई थी मैंने चारों से उनके हालात की जानकारी की उनकी परिसिती की जानकारी भी की और यहां की व्यवस्थाओं के बारे में यहां जो दिजारी सुविधाओं उनके बारे मी जानकारी की मैं समझता हूँ कि जो भी सरकार की तरफ से अनमन सुवधा है, और निश्यत रूप से उन लोगों को मिल रही है, उनको किसी प्रकार की कोई शिकायत नहीं है मेडिकल कॉलिज के निरक्षन के साथ कैबिनेट मंतरी सुरेश खन्ना निस सरकिट हाउस में जन प्रतिनीधियों और जिले के आला अधिकारियों के साथ बैठक की, जहां जिले की स्वास्त शिक्षा और कानून व्यवस्था के साथ कई मुद्दों पर चर्चा की गई पंजाब केसरी टीवी के लिए बांदा से जफर एहमत की रिपोर्ट